अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफा ZulekhasKitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी मच्छी कहिए मछली कहिए फिश schezwan fried rice. ओहो हो, बहुत ही बढ़िया, घर पर झट पर आसानी से बनता है, रेस्टोरेंट से बेहतर बनता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से extra ordinary fish fried rice बनाते हैं, शेज़वान वाला। चलिए, इस रेसिपी के लिए मैंने मच्छी ली है बासा। आप कोई भी तरीके की मच्छी आपको जो पसंद हो आप वो लीजिएगा, बोनलेस करा लीजिएगा बस। तो मैंने ये बोनलेस करवा ली है और ये आप देख सकते हैं छोटे-छोटे पीस कर लीजिए। अब आपके हिसाब से रख दीजिए, एकदम छोटे भी नहीं, आप देख सकते हैं। अच्छे से एक पानी से दो पानी से धो लीजिए और नितार के एक बाउल में डाल दीजिए। चलिए हम इसे मैरिनेट करने के लिए मसाले डाल देते हैं। इसमें डाल दीजिए वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच नमक, एक छोटे चाय का चम्मच शेजवान चटनी, एक छोटे चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, थ्री फोर्थ छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आप आपके स्वाद अनुसार ज़्यादा या कम डाल सकते हैं मिर्ची का पाउडर। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढककर फ्रिज में, अ, पंद्रह बीस मिनट या आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने साइड पर रख दीजिए। फ्रिज में रखिएगा। हाँ, जब तक मछली मैरिनेट हो रही है हम बाकी की प्रिपरेशंस कर लेते हैं। यहाँ मैंने सारी सब्जियाँ काट ली हैं। ये है आप देख सकते हैं स्प्रिंग ऑनियंस है, हरी प्याज की पत्ती। ये हरी प्याज की पत्ती के वाइट जो होते हैं ना प्याज, उसको मैंने ऐसा बारीक काटा है, कम थी तो मैंने सारी काट ली है। ये है आधी शिमला मिर्च, इसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और ये है आधी लाल वाली शिमला मिर्च, वो हरी वाली थी, ये लाल वाली है और ये पीली वाली, तीनों मैंने आधी आधी ली है। बड़ी बड़ी थी तो मैंने आधी आधी ली है। अगर आपकी छोटी हो तो साबुत पूरी एक ले लीजिए, बा-, बारीक काट लीजिएगा। वो एक छोटे चाय का चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक है, वो एक मीडियम साइज की प्याज बारीक छुंदा काट कर रखी है और ये लहसुन बारीक कटा हुआ है। और वो जो आप देख सकते हैं चावल, एक्चुअली चावल को मैंने आधे घंटे पहले भिगा के रख दिया था और फिर कुछ नहीं पानी के अंदर बॉईल कर लिया और ये रहे छने हुए चावल बॉईल करे हुए हैं। ये तकरीबन डेढ़ कप है। हाँ, चलिए आधा घंटा हो चुका है। यहाँ पर ना मच्छी के अंदर मैंने अंडे की सफ़ेदी डाली, वो भी आधी ही, हाँ पूरी नहीं डालनी है। अब दो टेबलस्पून भरकर आप यहाँ पर कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्न स्टार्च डाल दीजिए। बहुत अच्छे हल्के हाथ से मिक्स कीजिएगा, बहुत ज़्यादा, अ, एकदम हार्डली प्रेस मत कीजिएगा हमारी मच्छी को, नहीं तो टूट फूट जाएगी। चलिए बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो साइड बाय साइड मैंने तेल को फास्ट आंच पर गर्म कर लिया। अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर फ्यू एट अ टाइम्स डालिए अच्छी वेल कोटेड मच्छी को इस तरीके से, और मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए इसे तकरीबन समझिए ना तीन चार मिनट तक पकने दीजिए। अच्छा, पहले जब आप डाल देंगे ना तो एक डेढ़ मिनट तो ऐसे ही रहने दीजिए, एक डेढ़ मिनट के बाद इसे पलट दीजिएगा और इसी तरीके से उलट पलट करते हुए तीन चार मिनट तक पका लीजिए। तो तब तक जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन भी हो जाएगी और जो मच्छी है तो बहुत आसानी से जल्दी गल जाती है और छोटे-छोटे पीसेस हैं तो तीन चार मिनट में आराम से हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं मैंने निकाल ली। इसी तरीके से मैं बैचेस के अंदर फ्राई कर रही हूँ। अगर आपकी बड़ी हो पतीली फ्राइंग के लिए तो आप उसमें ज़्यादा डाल सकते हैं। मैं बट मैं बैचेस में फ्राई कर रही हूँ। और ये तेल मैं कम ही ली हूँ सो that मुझे आगे मच्छी के अंदर ही मच्छी का तेल मैं अभी इस्तेमाल करूँगी ना, इसके लिए मैंने तेल भी आप देख रहे हैं थोड़ा ही लिया है। चलिए मच्छी के पकौड़े बढ़िया से मज़ेदार से बन चुके हैं और मैंने एक दो खा भी लिए हैं। वैसे साइड पर रख दीजिए। एक कढ़ाई के अंदर तेल डाल दीजिए, वही तेल इस्तेमाल कर लीजिए जिसमें आपने मच्छी को फ्राई किया था। ये बाकी का बचा हुआ है, मैं कल बिरयानी बना रही हूँ मच्छी की, उसमें इस्तेमाल कर लूँगी। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और इसमें डाल दीजिए जब तेल गर्म हो जाए तो चार छोटे चाय के चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। आप चाहें तो एक दो हरी मिर्चियाँ डाल सकते हैं और एक छोटे चाय का चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक भी डालकर इसे बार बार चलाते हुए एक मिनट तक फ्राई कर लीजिए। अब आप चाहें तो चूल्हे को मीडियम आंच कर सकते हैं, बट मेरी आयरन की कढ़ाई है तो मैंने फास्ट आंच पर ही रखा है। चलिए एक मिनट हो चुकी है फ्राई होके लहसुन, तो यहाँ मैं एक मीडियम साइज़ की बारीक छुंदा कटी हुई प्याज डाल देती हूँ और ये जो स्प्रिंग ऑनियंस की प्याज थी वो भी बारीक कटी हुई डालकर इसे तकरीबन एक डेढ़ मिनट तक फ्राई कर लीजिए। हल्की कच्ची पक्की करनी है। जब हल्की कच्ची पक्की हो जाए हमारी प्याज तो ये तीनों टाइप की शिमला मिर्ची डाल दीजिएगा। अच्छा, मैंने तेल थोड़ा सा और डाला है क्योंकि मुझे थोड़ा कम लगा, आप आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। तो चलिए तीनों टाइप की मैंने यहाँ शिमला मिर्च डाल दी है। चुटकी भर नमक डाल दीजिए और चुटकी भर काली मिर्च डालकर इसे मिक्स कर लीजिए और 20-30 सेकेंड ही इसे फ्राई कीजिए। अब यहाँ यह है कि अगर आपको कच्ची पक्की नहीं चाहिए सब्जियाँ तो आप ज़्यादा देर भी यानी कि आधा एक मिनट तक फ्राई कर सकते हैं सब्जियाँ। चलिए जब सब्जियाँ तकरीबन 30 सेकेंड हो जाएं, चलिए 30 सेकेंड हो चुके हैं, यहाँ पर मैं डाल देती हूँ दो छोटे चाय के चम्मच सिरका, डेढ़ या दो छोटे चाय का चम्मच सोया सॉस। मैंने चूल्हा स्लो किया है, मैंने दो छोटे चाय के चम्मच डाले, बट ये दो छोटे चाय के चम्मच रेड चिली सॉस और ये है साढ़े तीन टेबल स्पून शेजवान चटनी, घर की बनी हुई बहुत ही बढ़िया लजीज झटपट और बहुत ही टेस्टी बनती है, बाजार से बहुत ज़्यादा बेहतर बनती है, तो मैं वो इस्तेमाल कर रही हूँ। आप इसे बना सकते हैं, उसके लिए लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तकरीबन तीन चार महीने तक बना कर रख कर खा सकते हैं आप, फ्रिज में रखिएगा। लेकिन आधा छोटा चाय का चम्मच शक्कर डाल दीजिए, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर और चुटकी भर फूड कलर। आपने नहीं डालना है तो कोई बात नहीं, चूल्हा कर दीजिए मीडियम आंच, फूड कलर आप स्किप कर सकते हैं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब मेरी ये जो शेज़वान चटनी थी ना, ये फ्रिज में रखी हुई थी, तो मैं अभी डाली हूँ तो थोड़ी सी पक जाए, बस वहाँ तक मैं इसे पका रही हूँ। तो तकरीबन आधे एक मिनट तक मैं इसे पका लेती हूँ। आप भी चाहें तो आधे एक मिनट तक ये सारे सॉसेस को भून लीजिए। अब जब तेल छूटने लगे आप देखें इस तरीके से, तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ जो चावल है उसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए। जो बॉईल करे हुए हैं। थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियंस डाल दीजिए, हरी प्याज की पत्ती, चुटकी भर नमक और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालिए और बहुत ही अच्छे से मिक्स कीजिए, हल्के हाथ से मिक्स कीजिएगा, चावल टूटने नहीं चाहिए ना। अभी मैं वो जो बनाए थे हमने पकौड़े मच्छी के, वो मैं अभी नहीं डाल रही हूँ, पहले बहुत अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ, नहीं तो आप इस समय डाल देंगे तो फिर पकौड़े टूटने का डर रह सकता है ना। वैसे तो टूटेंगे नहीं, आप चाहें तो इस समय डाल सकते हैं, बट मैं एंड में डाल रही हूँ। चलिए बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है, चूल्हा मीडियम पर था और अब मैं ये जो पकौड़े हैं मच्छी के ये डाल देती हूँ। इसे भी डालकर मिक्स कर लीजिए, बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए सारी चीज़, चावल एकदम कोई भी एक सफ़ेद चावल नहीं दिखे और अच्छा टॉस हो जाए और आपको लगे अच्छे से मिक्स हो चुका है, चूल्हे को कर दीजिए बंद और ऊपर से थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियंस यानी कि हरी प्याज की बत्ती पत्ती डाल दीजिए और गर्मा गर्म सर्व कीजिए। कुछ एडजस्ट करने जैसा लगे तो आप चक्कर एडजस्ट कर सकते हैं। ये देखिए मैं एक आपको दिखा देती हूँ, चावल क्या बढ़िया बने, खिले खिले से बने और बहुत ही स्वादिष्ट है माशाल्लाह। और मैं आपको एक ये भी बता देती हूँ पकौड़ा, ये देखिए बढ़िया और क्या मज़ेदार फ्रेश फिश है, आप देख सकते हैं मज़ेदार से बने हैं पकौड़े मच्छी के भी। आप कोई भी मच्छी ले सकते हैं। ये देखिए क्या बढ़िया से बने हैं हमारे पकौड़े। अच्छा, इसमें एक बात शेयर करनी थी, स्पाइस अपने स्वाद अनुसार डालिएगा और शेज़वान चटनी अगर आप बाहर की लें तो आप दो टेबलस्पून ही डालिएगा। फिर मिक्स करने के बाद अगर आपको कम लगे तो उसकी स्पाइसनेस बढ़ाते जाइएगा। ये घर की है, इसके लिए मैंने बिंदास साढ़े तीन टेबलस्पून भरकर डाल दिया है। मैंने दो छोटे चाय के चम्मच सोया सॉस और दो छोटे चाय के चम्मच विनेगर डाले हैं, बट मैं आपको एडवाइस करूंगी एक या डेढ़ छोटा चाय का चम्मच डालिएगा दोनों, उसके बाद आप एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वाली रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।